नमस्कार दोस्तों, आज है 16 दिसंबर 2018 और आप सभी देखना शुरू कर चुके हैं आपका अपना चैनल Rpsc Only. तो आइए दोस्तों शुरुआत करते हैं आज के डेली current affairs की। दोस्तों सबसे पहले हम जिस न्यूज़ पे डिस्कस करेंगे एक्चुअली वो कोई न्यूज़ नहीं है, उससे संबंधित कुछ फैक्ट हैं जो हमारे एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो सकते हैं। दोस्तों कल राजस्थान में ऊर्जा संरक्षण को लेकर कुछ पुरस्कार प्रदान किए गए थे, उसी कड़ी में कुछ फैक्ट हमारे सामने आए हैं जिनका यूज हम कहीं भी एग्जाम में कर सकते हैं। मैं स्पेशली RAS मेंस एग्जाम में और प्री में भी अगर जो ऊर्जा क्षमता वाला जो हमारे राजस्थान के भूगोल का एक इंपॉर्टेंट पार्ट होता है या राजस्थान की इकोनॉमी का पार्ट होता है तो उसमें इन फैक्ट की हमें जानकारी हो जाती है इनडायरेक्टली। तो दोस्तों इसमें ये बताया गया था कि राजस्थान में अब तक लगभग 3000 मेगावाट की क्षमता के सौर ऊर्जा के संयंत्रों की स्थापना हो चुकी है और पवन ऊर्जा के संयंत्रों की स्थापना की बात करें तो 4000 मेगावाट की क्षमता के जो पवन ऊर्जा है उन संयंत्रों की स्थापना हो चुकी है। तो इससे एक बात तो स्पष्ट हो जाती है कि राजस्थान में जो पवन एनर्जी है, विंड एनर्जी है, उसके जो संयंत्रों की स्थापना ज़्यादा की गई है, यानी उसकी क्षमता ज़्यादा है। तो अगर ये एक सत्य असत्य कथन के रूप में पूछ ले कि राजस्थान में सौर ऊर्जा जो है उसकी उत्पादन क्षमता अधिक है पवन ऊर्जा की तुलना में, तो वो गलत हो जाएगा क्योंकि पवन ऊर्जा संयंत्रों की स्थापना ज़्यादा की गई है। इसके अलावा दोस्तों राजस्थान में ऊर्जा संरक्षण के लिए या अक्षय ऊर्जा संरक्षण के लिए क्या-क्या प्रयास किए जा रहे हैं, ऐसा क्वेश्चन बनता है तो इन फैक्ट का भी यूज कर सकते हैं वहाँ भी। तो एक तो ये प्रयास किया जा रहा है सौर ऊर्जा संयंत्र और पवन ऊर्जा संयंत्रों की स्थापना की जा रही है। इसके अलावा रूफटॉप जो सोलर पावर प्रोजेक्ट भी लगाए जा रहे हैं, छतों पर सोलर पावर प्रोजेक्ट लगाए जा रहे हैं। इसके अलावा दोस्तों जो विभिन्न नगर पालिकाएँ हैं, स्थानीय निकाय हैं, वहाँ पर जो रोड लाइट होती हैं, स्ट्रीट लाइट्स होती हैं, उनको बदल कर एलईडी लाइट से रिप्लेस किया जा रहा है ताकि जो ऊर्जा है उसकी छिचत कम हो और कुल मिला के ऊर्जा का संरक्षण किया जा सके। खैर दोस्तों अगली न्यूज़ पर आते हैं। ये संबंधित हैं प्रिया शर्मा से। प्रिया शर्मा राजस्थान के झुंझुनू की रहने वाली हैं और इंडियन एयरफोर्स में वो फाइटर पायलट बनी हैं और इंडियन एयरफोर्स में फाइटर पायलट बनने वाली वो ओवरऑल सातवीं महिला बनी है। तो ये फैक्ट है, प्रिया शर्मा के बारे में पूछा जा सकता है। हाल ही में झुंझुनू की प्रिया शर्मा क्यों सुर्खियों में रही, तो इंडियन एयरफोर्स में फाइटर पायलट बनने के कारण, या फिर राजस्थान की प्रिया शर्मा का संबंध किस जिले से है, तो झुंझुनू जिले से संबंधित हैं। या फिर अगर RAS मेंस में वगैरह में 15 वर्ड में पूछा जाए तो भी इसकी आइडिया होना चाहिए। हालांकि पेपर छप चुके होंगे, अगर यही पेपर होंगे, अगर पेपर आगे होते हैं तो ये इंपॉर्टेंट बन जाता है क्योंकि पेपर वापस से छपेंगे। खैर दोस्तों अगली न्यूज़ पर आते हैं। ये संबंधित है रामगढ़ सीट से। तो दोस्तों जो अलवर विधानसभा है, अलवर विधानसभा की, सॉरी माफ़ कीजिएगा, अलवर ज़िले में स्थित एक विधानसभा सीट है रामगढ़, जहां के बसपा प्रत्याशी थे लक्ष्मण सिंह, उनका निधन हो गया था, इसलिए वहां पर जो चुनाव है वो स्थगित कर दिए गए थे। अब दोस्तों इससे हमें एक फैक्ट पता चलता है, ठीक है, कई बार पॉलिटी में डीपली क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं तो ये यहाँ से निकल जाता है कि अगर किसी विधानसभा सीट पर या लोकसभा सीट पर किसी प्रत्याशी का निधन हो जाता है तो वहाँ पर चुनाव नहीं होते हैं। लेकिन जब हम वापस वहाँ वहाँ पर चुनाव होते हैं तो उसमें से जो जिस पार्टी का या अगर कोई निर्दलीय व्यक्ति है, ठीक है, आ, किसी पार्टी के प्रत्याशी का निधन हो गया है तो उसी पार्टी का जो प्रत्याशी है वो वापस नामांकन दाखिल कर सकता है। इसके अलावा जिन प्रत्याशियों ने नामांकन अपने दाखिल कर दिए हैं तो अब वो नामांकन वही रहेंगे। जैसे कि मान लो अगर सपोज कर लो बीजेपी और कांग्रेस ने उस समय, ठीक है, जब उनका निधन नहीं हुआ था उस समय जिन प्रत्याशी को उतारा था, अब उन प्रत्याशी को वो परिवर्तित नहीं कर सकते, चेंज नहीं कर सकते। तो ये भी एक फैक्ट है, कभी-कभी पूछ लेते हैं तो थोड़ा सा हमें पता होना चाहिए। ये हम पॉलिटी के जो कह सकते हैं लाइफ मॉडल्स होते हैं उनके जरिए हमने ये फैक्ट सीखा है। खैर दोस्तों अगली न्यूज़ पर आते हैं। ये संबंधित है फैताई से। तो पूछा जा सकता है हाल ही में फैताई सुर्खियों में रहा, ये क्या है? तो फैताई एक साइक्लोन है, चक्रवात है जो बंगाल की खाड़ी में बना है। बंगाल की खाड़ी में जो लो प्रेशर के कारण ये बना है और इससे जो तमिलनाडु और, और आंध्र प्रदेश जो भारत के राज्य हैं उनके प्रभावित होने की उम्मीद है। तो ये इंपॉर्टेंट थे, इसके बारे में भी जानकारी होनी चाहिए। खैर दोस्तों अगली न्यूज़ पर आते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट हैं और ये संबंधित हैं जो एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट पॉलिसी है 2018 उससे संबंधित हैं। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट है इंडियन इकोनॉमी जहाँ भी है, जिस एग्जाम के भी सिलेबस में, चाहे वो आर एस हो चाहे महिला पर्यवेक्षक हो, उसके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट बन जाती है। दोस्तों हाल ही में जो केंद्रीय मंत्रिमंडल है उन्होंने कृषि निर्यात नीति 2018 को मंजूरी प्रदान कर दी है। सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं इसके ऑब्जेक्टिव की। तो इसका ऑब्जेक्टिव है कि वर्ष 2022 तक जो भारत का एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट है उसको 60 अरब अमेरिकी डॉलर से भी अधिक करना। अब ये अधिक क्यों करना है? ताकि किसानों की जो आमदनी है, जो हमने टारगेट रखा है कि 2022 तक हम किसानों की आमदनी को दुगुनी करेंगे, उस टारगेट को पाया जा सके। इसके अलावा जो जैविक प्रोडक्ट हैं, अभी आपको पता होगा कि जैविक कृषि को प्रोत्साहन दिया जा रहा है भारत में, सिक्किम पूर्ण रूप से जैविक कृषि वाला राज्य बना है भारत में। तो जो जैविक प्रोडक्ट्स हैं उनके निर्यात को भी बढ़ावा दिया जाए। अब उनके निर्यात को बढ़ावा कैसे दिया जाएगा? इसके लिए जैविक उत्पादों पर जितने भी प्रकार के निर्यात प्रतिबंध लगाए जाते हैं दूसरे देशों के द्वारा, उन प्रतिबंधों को डिप्लोमेसी के जरिए हटाने की कोशिश की जाएगी। इसके अलावा दोस्तों इस नीति के जो क्रियान्वयन में खर्चा आने की उम्मीद है वो लगभग 1400 करोड़ रुपए के जो है वो खर्चा आने की उम्मीद है और इस नीति के क्रियान्वयन के लिए लगभग 1400 करोड़ रुपए का टारगेट रखा गया है। इसके अलावा दोस्तों अब इस जो कृषि निर्यात नीति है इसके फ़ायदे क्या क्या हो सकते हैं? तो इसका जो पहला फ़ायदा हो सकता है कि इससे क्या होगा कि जो चाय है, कॉफ़ी है और चावल जैसे कृषि उत्पाद है उनके निर्यात को बढ़ावा दिया जाएगा। यानी इन जो प्रोडक्ट्स हैं उनके एक्सपोर्ट पे फोकस किया जाएगा। इसके अलावा जो वैश्विक एग्रीकल्चर मार्केट है, एग्रीकल्चर ट्रेड है, उसमें भी देश की, भारत की हिस्सेदारी को बढ़ाने में ये सहायक सिद्ध होगी। अब फ़ायदे देख लिए, ऑब्जेक्टिव्स देख लिए, अब ये देख लेते हैं कि इस नीति का क्रियान्वयन कैसे किया जाएगा। तो इस नीति के क्रियान्वयन के लिए दो घटक हैं, दो पहलू हैं। एक तो है सामरिक श्रेणी, एक है परिचालन यानी कि ऑपरेशनल श्रेणी। तो सामरिक श्रेणी के तहत दोस्तों क्या किया जाएगा कि एग्रीकल्चर के लिए अवसंरचना यानी कि इंफ्रास्ट्रक्चर का निर्माण किया जाएगा, जैसे प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना है और भी जो भी अवसंरचना है उसका निर्माण किया जाएगा, जैसे कि रोड से कनेक्टिविटी कर ली, जल परिवहन को बढ़ावा दे दिया ताकि जो माल की ढुलाई भी आसानी से हो सके, उससे भी निर्यात को बढ़ावा मिलता है, प्रोडक्ट वेस्ट नहीं होता है। इसके अलावा रसद समर्थन दिया जाएगा। एक तरह से अगर किसी फसल का उत्पादन करते हैं तो जैसे मिनिमम सपोर्ट प्राइस है या फिर एमपी में जैसे भावांतर योजना चलाई गई थी, उसी टाइप की कोई योजना चलाई जाएगी ताकि प्रोडक्शन बढ़ाया जा सके, फिर उस प्रोडक्शन को एक्सपोर्ट किया जा सके। इसके अलावा इसमें सबसे बड़ी जो आप कह सकते हैं सहयोगी संवाद भी देखने को मिलेगा, उसमें राज्य सरकारों का भी सहयोग लिया जाएगा और उनकी भी बड़ी भागीदारी होगी, क्योंकि जो एग्रीकल्चर है उसमें राज्य सरकारों का काफ़ी महत्वपूर्ण रोल होता है। इसके अलावा वैल्यू एडेड जो एक्सपोर्ट है उसको बढ़ावा दिया जाएगा, यानी क्वालिटी पे फोकस किया जाएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट जो ब्रांड इंडिया है उसको बढ़ावा दिया जाएगा, उसका प्रचार प्रसार किया जाएगा, उसकी मार्केटिंग की जाएगी। इसके अलावा दोस्तों जो ऑपरेशनल श्रेणी है उसके तहत क्या किया जाएगा, ये तो थी हमने पढ़ा सामरिक श्रेणी के तहत। तो ऑपरेशनल श्रेणी के तहत क्या किया जाएगा दोस्तों, जो प्रोडक्शन है और जो कह सकते हैं आप प्रोसेसिंग है, प्रसंस्करण है, उसमें प्राइवेट सेक्टर को आमंत्रित किया जाएगा ताकि जो प्रोडक्शन है वो न केवल बढ़ाया जा सके, क्वालिटी वाला हो और हमारे पास किसानों के पास काफ़ी संसाधन नहीं होते हैं, गवर्नमेंट के पास भी संसाधन नहीं होते हैं, तो प्राइवेट सेक्टर को आकर्षित किया जाएगा। पर प्रसंस्करण सेक्टर में काफ़ी संभावनाएं हैं दोस्तों। जो आलू हैं उसके भाव का किसानों को काफ़ी कम मिलते हैं, लेकिन वही हम जब चिप्स के रूप में लेते हैं तो उसके भाव कितने बढ़ जाते हैं। तो जो प्रोसेसिंग सेक्टर है उस पर फोकस करना बहुत ज़रूरी है अगर हमें किसानों की आमदनी को बढ़ाना है तो उसमें पैसा चाहिए होता है, तो इसके लिए प्राइवेट सेक्टर को आमंत्रित किया जाएगा। इसके अलावा जो मजबूत नियम बनाए जाएंगे और उनकी स्थापना की जाएगी। इसके अलावा आर एंड डी यानी रिसर्च एंड डेवलपमेंट पर भी फोकस किया जाएगा। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कृषि निर्यात नीति 2018, चाहे वो आर एस इंटरव्यू हो, चाहे आर एस मेंस हो, चाहे आर एस प्री हो, चाहे कोई भी एग्जाम हो, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसके बारे में आपको अच्छे से तैयारी होनी चाहिए। खैर दोस्तों अब अगली न्यूज़ पर आते हैं, ये भी इंपॉर्टेंट है और ये संबंधित है ग्लोबल कार्बन प्रोजेक्ट रिपोर्ट 2018 से। तो दोस्तों जो ग्लोबल कार्बन प्रोजेक्ट 2018 रिपोर्ट आई है बहुत ही चिंताजनक है भारत के लिए। उसके अनुसार चीन और अमेरिका के बाद कार्बन उत्सर्जन के मामले में भारत का तीसरा स्थान है। तो ये फैक्ट है, पर्यावरण में हम कहीं भी यूज कर सकते हैं। ग्लोबल कार्बन प्रोजेक्ट रिपोर्ट के अनुसार भारत को कौन सा स्थान है, तो कार्बन उत्सर्जन मामले में तो तीसरा स्थान प्राप्त है। खैर दोस्तों अगली न्यूज पर आते हैं, ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है, लेकिन जो केस स्टडी वगैरह आती हैं या फिर कहीं भी इनडायरेक्टली हम यूज कर सकते हैं जो विधि वाला पेपर है, क्योंकि ये जो सुर्खियों में एक्चुअली आया है वो आया है जो कथावाचक आसाराम थे, उस मामले में काफ़ी जो गवाह हैं उनको धमकियाँ मिल रही थी, एक दो गवाह की हत्या करने की कोशिश भी की गई। तो उस कारण ये विटनेस जो प्रोटेक्शन प्रोग्राम है वो सुर्खियों में आया। सुप्रीम कोर्ट ने जो सेंट्रल गवर्नमेंट को इस संबंध में निर्देश दिए थे, तो उसी के बाद सेंट्रल गवर्नमेंट ने एक स्कीम प्रस्तुत की है सुप्रीम कोर्ट के सामने, जिसने सुप्रीम कोर्ट ने जिसको सुप्रीम कोर्ट ने मंजूरी दे दी है, विटनेस प्रोटेक्शन प्रोग्राम 2018। जैसा कि नाम से स्पष्ट है दोस्तों, इसमें जो गवाह हैं, ठीक है, विटनेस हैं, उनको और उनके परिवार के सदस्य को सुरक्षा प्रदान की जाएगी। और सुप्रीम कोर्ट ने पॉलिटिकल एंगल जो सुप्रीम कोर्ट ने है ये जो आदेश दिया है वो किस अनुच्छेद के तहत दिया है, किस अनुच्छेद की पावर के तहत दिया है, वो दिया अनुच्छेद 141 और अनुच्छेद 142। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, काफ़ी बार सुर्खियों में रहते हैं। अनुच्छेद 142 के अनुसार सुप्रीम कोर्ट कोई डिक्री या आदेश जारी कर सकता है जो एक तरह के कानून की तहत पूरे भारत में कानून के तहत लागू होगा। जब तक उस विषय पर संसद या जो स्टेट गवर्नमेंट है कानून नहीं बना लेती है तब तक उस पर कानून का रूप रहेगा। अब ये अनुच्छेद संविधान में इसलिए जोड़ा गया कि कभी-कभी क्या होता है कि हमें त्वरित एक तरह से कानून की ज़रूरत होती है और संसद और विधानमंडल है उसकी कुछ सीमाएँ होती हैं, उसमें कानून बनने की प्रोसेस में काफ़ी टाइम लगता है। तो उसके दौरान सुप्रीम कोर्ट इमीडिएटली कोई एक्शन लेके काम कर सकता है और ये न्यायपालिका को एक तरह से कह सकते हैं कार्यपालिका जैसी शक्ति प्राप्त होती है इन अनुच्छेदों के जरिए। तो इंपॉर्टेंट है, पॉलिटी के लिहाज से भी जानकारी होनी चाहिए। खैर दोस्तों, अब इस मसूदे की बात करें जो विटनेस प्रोटेक्शन प्रोग्राम है, तो उसमें क्या किया जाएगा कि गवाहों को किस तरह के खतरे हैं उस आधार पर उन्हें तीन वर्गों में विभाजित किया गया है इस प्रोग्राम में, ठीक है। फिर उनको उन, उन खतरों के अनुसार सुरक्षा मुहैया कराई जाएगी। जैसे कि अगर साधारण मामला है तो उनको जब कोर्ट में लाया जाएगा तब उनकी सुरक्षा का ख्याल रखा जाएगा। इसके अलावा अगर गंभीर मामला है तो उनके घर पर भी सुरक्षा की जाएगी या फिर उन्हें किसी गुप्त जगह पर भी रखा जा सकता है। इसके अलावा ये जो सुरक्षा है ये कोई अनिश्चित काल के लिए प्रदान नहीं की जाएगी, इसकी एक टाइम लिमिट होगी, उसके दौरान ही प्रदान की जाएगी। इसके अलावा इस विटनेस प्रोटेक्शन प्रोग्राम में ये भी प्रावधान किया गया है कि जो कोर्ट कक्ष हैं उनको विशेष रूप से डिजाइन किया जाएगा, उनमें लाइव लिंक की व्यवस्था होगी। इसके अलावा वन वे मिरर होगा और जो गवाह हैं और जो विक्टिम है, सॉरी माफ़ कीजिए, जो गवाह हैं और जो आरोपी हैं उनको आने जाने के जो रास्ते होंगे उनके बीच एक स्क्रीन होगी ताकि वे एक दूसरे को देख ना पाएँ। इसके अलावा ये भी किया जाएगा कि जो गवाह की तस्वीर है या गवाह की आवाज़ है उसमें भी बदलाव किया जाएगा ताकि जो गवाह की वास्तविक पहचान नहीं हो सके और जो आरोपी हैं या आरोपी के जो रिश्तेदार हैं वो उसको प्रभावित, गलत रूप से प्रभावित ना कर सके। तो दोस्तों इसी के साथ आज का डेली करंट अफेयर्स यहीं समाप्त होता है। इस वीडियो को सुनने के लिए आप सभी का बहुत बहुत आभार।